सो, आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे ये प्रैक्टिस सेट जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। ये एडवांस जावा का हमारा प्रैक्टिस सेट है जिसमें कि हम लोग कवर कर रहे होंगे ये सारे के सारे topics, for example array list, collections framework वाले टॉपिक। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले तो अपने इंटेलिजे आइडिया को फायर करूँगा और इंटेलिजे आइडिया को फायर करने के बाद यहाँ पर एक नई फाइल भी बनाऊंगा। गाइस ये जो वीडियो है ये मेरा जावा कोर्स का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपने जावा एक्सेस नहीं करी है प्लेलिस्ट तो कर लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है ना बीच में आ जाते हैं वीडियो देखने के लिए और उनकी गलती भी नहीं होती है, क्योंकि वो सर्च करके एक वीडियो तक पहुंचते हैं और उसके बाद वो कमेंट में लिखते हैं कि यार आपने जो है ये सिर्फ हैशिंग बता दिया, यार ये भी बता दो जो यूज़ कर रहे हो, स्कैनर भी बता दो जो यूज़ कर रहे हो, वेरिएबल टाइप्स भी बता दो, ये बीच से नोट्स क्यों दे रहे हो, इस तरह के कमेंट्स आ जाते हैं बीच बीच में। तो इसीलिए मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि यार ये जो वीडियो है इस प्लेलिस्ट का पार्ट है, आप यहाँ पर क्लिक करके बुकमार्क को यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। बैक टू इंटेलिजे आइडिया, नई फाइल बनाऊँगा, एक सौ दो वीडियो है ये, तो यहाँ पर सी डब्ल्यू एच अंडरस्कोर एक सौ दो बनाऊँगा, सी डब्ल्यू एच अंडरस्कोर एक सौ दो और अंडरस्कोर मैं यहाँ पर लिखूँगा प्रैक्टिस सेट डॉट जावा, ठीक है। शिफ्ट एंटर दबा के मेन लिखूंगा और एक मेन मेथड बना लूँगा और इस मेन मेथड के अंदर मैं क्या करूँगा, प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन वन को सॉल्व करूँगा। और हमारा प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन वन ये है कि आपको बनानी है एक एरे लिस्ट, ठीक है। Array list A R is equal to new array list, और इस एरे लिस्ट के अंदर पता है मैं क्या करूँगा, इस एरे लिस्ट के अंदर मैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि स्टोर करना है नेम्स ऑफ टेन स्टूडेंट्स, तो मैं ये करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ए आर डॉट ऐड का इस्तेमाल करूँगा और यहाँ पर स्टूडेंट वन, उसका नाम मान लो स्टूडेंट वन है, ठीक है। और यार मैं ना सही बता रहा हूँ आप लोगों को, मुझे पता है कि ये थोड़ा सा शॉर्टकट हो गया, बट यार टाइम बचाना पड़ता है यार, बात समझा करो। और इसीलिए मैं जो है यहाँ पर दस नाम तो बना के नहीं लिख रहा हूँ, आप ज़रूर लिखना और मुझे भी जो है कमेंट में लिख के बता देना आ, दस स्टूडेंट्स के नाम। यार मैं थोड़ा शॉर्टकट मार रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब मैं क्या लिखूँगा यहाँ पर, ऑब्जेक्ट ओ इन ए आर और यहाँ पर system dot out dot print L N A R, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देखना अब क्या होगा, इसको रन करूँगा राइट क्लिक करके, तो ये जो लूप मैंने इस्तेमाल करा ये फॉर ईच लूप है। अब यहाँ पर मैंने ए आर क्यों कर दिया, मुझे ओ को प्रिंट करना था यार, मुझे ओ को प्रिंट करना था। For object in A R, for object in this array list, run करूँगा और यहाँ पर देखना आप लोग क्या होगा, student one two three four five six seven eight nine ten print हो गया, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, बस एरे लिस्ट की याद दिलाना चाहता था आपको, ये क्वेश्चन इसलिए मैंने दिया। इसके बाद कलेक्शंस फ्रेमवर्क में एक और क्वेश्चन दिया मैंने, क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि एक सेट है, और ये तो आप लोग यार खुद से ट्राई कर ही लोगे, बट मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये जो दूसरा वाला क्वेश्चन है, अच्छा एक बात और कि ना जब भी इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं ना हम लोग, जावा फोर्टीन डॉक्स को सामने तो रखना ही रखना है। और उसकी वजह है, उसकी वजह ये है कि यार जावा फोर्टीन डॉक्स सामने रहेगी ना नज़रों के, तो बहुत ईजी हो जाएगी चीज़ें हमारे लिए।
मैं यहाँ पर अगर जैसे सेट लिखता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर सेट लिखता हूँ Java dot util dot set, यहाँ पर मेरे सामने आ गया। अब मैं यहाँ पर सब कुछ देख सकता हूँ, ये जो सेट है यहाँ पर मेरे सामने आ चुका है, इंटरफेस के सारे मेथड्स मेरे सामने आ चुके हैं। और आप लोग देख लो यार यहाँ पर कि ये कितना ईजी मेरे लिए हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कि ये जो सेट है, ठीक है, अगर मैं ये क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व करूँ, मुझे पता है मैं थोड़ा जंप कर रहा हूँ, practice set question five, but it doesn't matter यार कि मैं कौन सा क्वेश्चन पहले सॉल्व करूँ। मैं बस कलेक्शंस वाले क्वेश्चंस निपटाना चाहता था और मैंने उस ऑर्डर में इसलिए रखे थे क्योंकि बीच में मैं डेट के क्वेश्चंस डालना चाहता था। कोई बात नहीं यार, set S is equal to new set यार, न्यू सेट, और उसके बाद यहाँ पर इस तरह से न्यू सेट बनाऊंगा। एक काम करते हैं, सेट इंटीजर्स का बना लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इंट का सेट बना लिया है। यहाँ पर मुझे जो है हैश सेट को बनाना पड़ेगा। यहाँ पर लिख कर आ रहा, आ रहा था जब मैं सेट का ऑब्जेक्ट बनाने की कोशिश कर रहा था कि भाई आप सेट को इंस्टेंशिएट नहीं कर सकते। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, जब मैं सेट को इंस्टेंशिएट करने की कोशिश कर रहा था तो यहाँ पर लिख कर आ रहा था, मेरी आईडी मुझे बता रही थी कि भाई ये एब्स्ट्रैक्ट है, इसका ऑब्जेक्ट कैसे बनेगा, ये तो यार एक इंटरफेस है, इसका ऑब्जेक्ट क्यों बना रहे हो। तो इस तरह से जो है मुझे ऑलरेडी बता देता है जावा। यार बहुत ही मस्त इंसान है यार तू। ऐड जावा नहीं, इंटेलिजे आइडिया यार, जावा तो बिहाइंड द सीन्स रन हो रहा है ना, इंटेलिजे आइडिया की तारीफ़ करनी होगी यहाँ पर। और यहाँ पर देखो सेट डॉट एड सिक्स मैंने करा यहाँ पर, और उसके बाद मैं सिक्सटी कर देता हूँ, फोर्टी सिक्स कर देता हूँ, सिक्सटी कर देता हूँ, ठीक है, ये सारे मैं कर देता हूँ, forty six, sixty, five six, forty six, sixty. अब मैं क्या करूँगा यहाँ पर जो है नाइन कर देता हूँ, ठीक है, और दोबारा से अब मैं सिक्स करूँगा यहाँ पर, दोबारा से सिक्स। और इसके बाद मैं क्या करूँगा यहाँ पर system dot out dot print L N करूँगा इस एस को, ठीक है, राइट क्लिक करके मैं रन करूँगा। और यहाँ पर मैं इसको जैसे ही रन करूँगा आप लोग देखो कि ये जो हमारा सिक्स था वो सिर्फ एक बार आया है। तो मैंने क्वेश्चन क्या लिखा था ये बता देता हूँ पहले मैं आपको। क्वेश्चन मैंने ये लिखा था, create a set in Java, try to store duplicate elements inside the set and verify that only one instance is stored. यानी कि आपको एक सेट बनाना था, उस सेट को बनाने के बाद आप लोगों को उसमें डुप्लीकेट एलिमेंट डालना था और उस डुप्लीकेट एलिमेंट को डालने के बाद आपको ये वेरीफाई करना था कि वो सेट के अंदर गया नहीं। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था यार, एक बहुत ही सिंपल सा question yet very effective practice of set मैं कहूँगा। और मैंने यहाँ पर क्रिएट अ सेट लिखा है और क्रिएट अ सेट देखते ही पता है क्या आती है बात दिमाग में कि यार एक सेट ऑब्जेक्ट बना लो, बट नहीं, सेट ऑब्जेक्ट नहीं बनाना है। सेट ऑब्जेक्ट क्यों बनाना है यार, आपको हैश सेट बनाना पड़ेगा। सेट एब्स्ट्रैक्ट है, सेट एब्स्ट्रैक्ट है, आपको एक कॉन्क्रीट क्लास से ऑब्जेक्ट को बनाना पड़ेगा। ये बातें अगर आपको समझ में नहीं आ रही हैं, अगर आप बीच से देख रहे हो किसी भी वजह से, यार ये सब मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस करी है जिसकी वजह से ये एक सौ एक वीडियोस बन गए हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, जल्दी से अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे कि यार डेट क्लास का इस्तेमाल करना है इस टाइम को प्रिंट करने के लिए। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पर डेट लिख लूँगा, अपनी ज़िंदगी को आसान बना लूँगा, Java dot util dot date, Java dot util dot date लिख लूँगा यहाँ पर, क्योंकि यार मेरे दिमाग में इतनी जान नहीं है कि मैं यार ये सब चीज़ों को बार बार जो है याद करूँ इनके मेथड्स को। मैं क्यों याद करूँ यार इसके मेथड्स को, मैं यहाँ पर get hours, get minutes, get month, get seconds जो है इस्तेमाल कर लूँगा। तो मैं यहाँ पर जल्दी से डेट क्लास का एलिमेंट बनाऊँगा, ऑब्जेक्ट बनाऊँगा यार। हाँ, क्वेश्चन वन यहाँ पर आ गया, क्वेश्चन टू यहाँ पर लिखूँगा, प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन टू, और यहाँ पर date D is equal to new date और यार डेट, ठीक है, और यहाँ पर न्यू डेट, और इसके बाद आप लोग यहाँ पर देखो कि मैं यहाँ पर लिखूँगा system dot dot print L N, और यहाँ पर सबसे पहले तो मैं क्या लिखूँगा, डी डॉट गेट आवर्स, ठीक है, फिर प्लस करूँगा, प्लस करने के बाद मिनट्स लूँगा मैं इस डेट से, डी डॉट गेट मिनट्स, ठीक है, डी डॉट गेट मिनट्स कर लूँगा, और डी डॉट गेट मिनट्स करने के बाद पता है क्या करूँगा मैं, डी डॉट गेट मिनट्स करने के बाद यार गेट सेकेंड्स करूँगा, सिंपल सी बात, ठीक है। लेकिन ना एक शॉर्टकट अपनाऊंगा, एक निंजा शॉर्टकट, एक निंजा तकनीक अपनाऊंगा, और वो निंजा तकनीक पता है क्या होगी, कर भी दी मैंने, कॉपी पेस्ट को कह रहा था, इतनी बड़ी निंजा टेक्निक थी नहीं, बट ठीक है। आवर्स मिनट्स सेकेंड्स, ठीक है, ज़रा प्रिंट करके देखते हैं कि क्या प्रिंट भी हो रहा है। यही दुनिया एक मोह माया है, नहीं दुनिया मोह माया नहीं है, प्रिंट हो रहा है, ठीक है। देखो आप लोग यहाँ पर प्रिंट हो रहा है, इस फॉर्मेट पे मैंने जो है आवर्स मिनट सेकंड्स प्रिंट कर दिया। अब आप लोग कहोगे यार आपने बताया नहीं मिनट कौन सा है, सेकंड कौन सा है, मुझे यहाँ पर एरो लगा के बता देना चाहिए था, मैं रेड पेन से एरो लगा के वैसे बता दूंगा, नहीं भी बताऊँ तो समझ जाना यार, आवर्स मिनट सेकंड्स, ठीक है। यहाँ पर एरो लगा के मैं, मेरा प्लान था कि मैं रेड पेन से यहाँ पर एरो लगाऊंगा, या लिखूंगा आवर, या लिखूंगा मिनट, या लिखूंगा सेकंड्स, भूल गया यार, क्या करूँ, भूल गया, कोई बात नहीं। अब देखो यहाँ पर repeat two using calendar class, same चीज़ कैलेंडर क्लास से रिपीट करना है, ठीक है। Calendar class Java dot util dot calendar, और कैलेंडर क्लास से सेम चीज़ कैसे रिपीट होगी, बहुत ही सिंपल है। अच्छा मैं क्या करता हूँ ना, यहाँ पर आपको नोट्स में लेके चलता हूँ और आपको वहाँ पे पता चलेगा कि कितना आसान है कैलेंडर क्लास से इस चीज़ को करना। देखो नोट्स में आप लोग जाओगे, नोट्स का फ़ायदा यही होता है लिखने का, पन्ने पलटोगे, एक calendar A is equal to calendar dot get instance करोगे, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये है हमारा question number two, question number three मैं सॉल्व कर रहा हूँ, practice set question three, calendar C is equal to calendar dot get instance और system dot out dot print L N मैं लिखूँगा सी डॉट गेट और यहाँ पर लिखूँगा calendar dot calendar dot hour minute और सेकेंड, ठीक है। बहुत सिंपल है। मैं एक काम करता हूँ यार, इसी टेम्पलेट को ले आता हूँ, इसी टेम्पलेट को ले आऊँगा और इस टेम्पलेट को लाने के बाद, इस टेम्पलेट को लाने के बाद मैं क्या करूँगा, आवर मिनट और सेकंड करूँगा, C dot get calendar dot minute और सेकंड इसके बाद आ जाएगा सी डॉट गेट के बाद। यहाँ पर सेकंड लिखूँगा, कैपिटल से लिखना पड़ेगा मुझे। क्या ये दोनों एक ही चीज़ को प्रिंट करेंगे? जानने के लिए देखिए ये क्या हुआ, एरर आ गया। System dot out dot print L N, क्या एरर आया? मैं यार यहाँ पर ना देखना नहीं चाहता क्या एरर आया, मैं ना ऐसे ही इसको जो है सॉल्व करूँगा। ओके, तो एक ब्रैकेट मैंने एक्स्ट्रा लगा दिया, कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, गलती जो है इंसानों से ही होती है। अब देखो यहाँ पर क्या ये एक ही चीज़ प्रिंट कर रहा है? नहीं, ये एक चीज़ प्रिंट नहीं कर रहा है क्योंकि ये ए एम पी एम वाला टाइम हमें बता रहा है। तो यहाँ पर एक हमारे पास कुछ ना कुछ होता होगा जो कि हमको A M P M plus hour, hour of day, hour of day, ठीक है, आवर ऑफ डे होता है शायद, if I am not wrong, hour of day, hour of day. अब शायद ये चीज़ बिल्कुल सेम प्रिंट करेगा। हाँ देखो अब सेम प्रिंट कर रहा है। तो मैं डेट क्लास से भी मैंने प्रिंट करके दिखा दिया आपको ये चीज़, और मैंने आपको ये चीज़ कैलेंडर क्लास से भी प्रिंट करके दिखा दी। अब Java dot time A P I से ना इसको प्रिंट करना इतना आसान है ना, इतना आसान है कि यार आप भी कहोगे कितना आसान है, ठीक है। एक मिनट ज़रा ज़रा सा इसको ना अच्छे से फॉर्मेट कर दूँगा, एक एक क्वेश्चन जो है ना सॉल्व मिले आपको, question one, question two, question three, question four भी सॉल्व कर ही देता हूँ। प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन फोर, ठीक है। क्वेश्चन फोर क्या कह रहा है? क्वेश्चन फोर यही कह रहा है कि भाई क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व कर दो using what, using Java dot time A P I, ठीक है। और Java dot time A P I को जानने के लिए हम डेट फॉर्मेटर में जाएंगे वापस से। डेट टाइम फॉर्मेटर की बात हमने पिछले वीडियो में करी थी, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, जिस तरह से हमने देखा था यहाँ पर पिछले वीडियो में कि आप पहले एक डेट बना सकते हैं और उसके बाद एक फॉर्मेटर बना सकते हैं। तो मैं ना थोड़ी सी चीटिंग करूँगा यहाँ पर, और चीटिंग भी कहाँ से करूँगा पता है, अपनी पुरानी आंसर शीट से। यार अपनी पुरानी आंसर शीट से चीटिंग करने को चीटिंग नहीं कहते हैं, by the way change my mind. Control C मैंने किया और उसके बाद कंट्रोल we, ठीक है, डी टी बनाया, एक फॉर्मेटर बनाया। यार अगर ये नहीं पता ना तो पिछला वीडियो देख लो, ये पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से क्लियर किया है मैंने। मैं अभी यहाँ पर सिर्फ स्ट्रिंग बना के प्रिंट करूँगा, सिर्फ स्ट्रिंग बना के प्रिंट करूँगा। और यहाँ पर मैंने जो है ना बहुत सारी कॉपी पेस्ट कर दी है। और यार करना भी चाहिए, क्यों नहीं करूँ यार मैं कॉपी पेस्ट? मैंने जब मेहनत करके यहाँ पर कोड लिखा हुआ है पहले से, उसको मैं दोबारा क्यों लिखूँ? आप लोग भी अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया करो यार। एक बार एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर आप लोगों ने बना दिया, why do you want to create that software again and again and again and again? आपको यहाँ पर इस बात की पूरी समझ होनी चाहिए कि यार एक सॉफ्टवेयर को अगर आपने एक बार लिखा है तो आप उसको बार बार नहीं लिखेंगे, वो प्रैक्टिस नहीं है। आप प्रैक्टिस किसी और चीज़ की भी कर सकते हो। हाँ अगर आप कोई चीज़ सीख रहे हो तो हाँ बार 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 रिपीटेशन से काफ़ी फ़ायदा होता है। बट यहाँ पर अगर आपके पास टाइम कंस्ट्रेंट है और बहुत ही सिंपल सी चीज़ है वो, तो मेरे हिसाब से आपको वहाँ पर टाइम बचा लेना चाहिए। और प्रैक्टिस तो यार आप जैसे जैसे कोडिंग करते जाओगे, जैसे जैसे नई चीज़ें बनाते जाओगे, वैसे आपकी होती रहेगी, ठीक है। एनीवेज यहाँ पर हम वापस आएंगे और यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर फोर में मैंने जो फॉर्मेट लिखा है वो शायद यही था if I am not wrong, hour minute second. By the way मैंने एस का तुक्का मारा है कि ये सेकंड होगा, कैपिटल भी हो सकता है, वैसे एस ही एस सेकंड ही होगा। हाँ ये देखो, ये देखो, ये देखो, बिल्कुल तीनों ने सही टाइम जो है प्रिंट कर दिया। अच्छा, डेट टाइम फॉर्मेटर क्लास के बारे में जैसे किसी को नहीं पता, यार मैं ही भूल जाता हूँ कभी कभी, ठीक है। डेट टाइम फॉर्मेटर, ठीक है, डेट टाइम फॉर्मेटर जो है उसकी आप डॉक्यूमेंटेशन खोलें और यहाँ पर देख लें कि भाई एस क्या है, जी क्या है। अब यहाँ पर देखो मेरी किस्मत थी सेकंड ऑफ मिनट है एस और ये फ्रैक्शन ऑफ सेकंड है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग जो है बड़े आराम से इन सब चीज़ों को जो है नैनो सेकेंड और सब चीज़ पता कर सकते हो यार, सब चीज़ पता कर सकते हो, टाइम जोन की आईडी भी पता कर सकते हो, सब कुछ पता कर सकते हो यार, मतलब बहुत ही बढ़िया एपीआई है जावा डॉट टाइम। तो कुल मिला के अगर मैं कहूँ कि कौन सी एपीआई यूज़ करनी है, मैं कहूँगा जावा डॉट टाइम। कभी भी आप अपने जावा के प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं क्योंकि ये लेटेस्ट एपीआई है, ठीक है। तो ये जो जावा डॉट टाइम एपीआई है इसका आप इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पर जो जावा डॉट टाइम पैकेज है, इसकी ये जो एपीआई है, इसको मैंने अच्छे से आप लोगों को बता रखा है। विद दिस हम यहाँ पर क्या है अपना एडवांस जावा वन जो है ख़त्म करते हैं विद प्रैक्टिस सेट। ये दोनों पीडीएफ्स जो है ना आप लोगों को मिल जाएंगी। अब ये दोनों पीडीएफ्स जो है मैं आपको करस्पॉन्डिंग वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप लोग जो है वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। अच्छा एक बात और जो मैं आपको बताना भूल गया, ये इमेज थी एक मैंने आप लोगों को दिखाई थी शुरुआत में जब हम कलेक्शंस फ्रेमवर्क के बारे में पढ़ रहे थे। यार ये भी इक्वल इंपॉर्टेंट है, ये भी इक्वल इंपॉर्टेंट है, ये इमेज भी यार एक्सेस कर लेना सब लोग, ये इमेज भी दे दूंगा आप लोगों को मैं, और ये इमेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इमेज आपको मैं कलेक्शंस फ्रेमवर्क के पहले वीडियो में दे दूंगा, या फिर यार अगर आप लोग थोड़े से भी कम आलसी हो यानी आलस नहीं रखते हो थोड़ा सा भी, तो आप क्या कर सकते हो कि कलेक्शंस फ्रेमवर्क विकीपीडिया लिखकर इमेजेस में जाकर पहली इमेज पे क्लिक करके राइट क्लिक करके ओपन इमेज न्यू टैब करके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सो ये सब चीज़ें एक्सेस कर लेना आप लोग। तो इस वीडियो के बाद सब लोग वेबसाइट विजिट करेंगे और अपनी अपनी कॉपी डाउनलोड करेंगे पीडीएफ की, ठीक है। सो आई होप कि आपको मज़ा आ रहा है इस कोर्स में। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.